तो वेलकम गाइस, फिर से स्वागत है एक नई video में। तो दोस्तों आप भी अपने फ़ोन में दोस्तों miui version 14 दोस्तों जो है डाउनलोड कर रहे हैं और जैसे दोस्तों 100% हो जाता है तो वहाँ पे दोस्तों कैन नॉट डाउनलोड वहाँ पे फिर से वो शुरू से डाउनलोडिंग होने लगती है, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को दोस्तों कैसे ठीक करेंगे यही इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ। हालांकि दोस्तों जो है हमारा तीन चार बार दोस्तों जो है डाउनलोड होके हंड्रेड परसेंट फिर से स्टार्टिंग से शुरू हो जाता है, लेकिन दोस्तों फोर्टीन डाउनलोड नहीं हुआ। तब दोस्तों हमने कौन सी सेटिंग की और कैसे फोर्टीन अपडेट यहाँ पे सक्सेसफुली किए हैं, यही इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं जो जो सेटिंग यहाँ पे करना है, आपको यहाँ से बैक आना है, ठीक है। आपको सबसे पहले दोस्तों अपने फाइल पे यहाँ पे जाना है। जैसे एक दो बार आपका डाउनलोड हो चुका है, कैंसिल हो जाता है, हंड्रेड परसेंट होने के बाद में शुरू से लग जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे फाइल पे क्लिक करेंगे तो आपको अपने फ़ोन में दोस्तों जैसे तीन चार जी बी का वो फोर्टीन अपडेट है, तो आपको मिनिमम दोस्तों जैसे साढ़े तीन जी बी का अपडेट आया था ये, तो आपको मिनिमम दोस्तों जो है सात जी बी खाली रखना है, तभी दोस्तों ये डाउनलोड होता है, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे सबसे पहले आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों वो जो miui fourteen update का यहाँ पे एक फ़ाइल देखने को मिलेगी, ठीक है। तो सिंपली दोस्तों उस पर दबा के आपको डिलीट पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। यानी वो आपको फ़ाइल ही वहाँ से डिलीट कर देना है, ठीक है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे स्टोरेज अगर ज़्यादा खाली नहीं हो रहा है तो यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे देखेंगे डॉक्यूमेंट्स, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों देखेंगे बहुत सा ये वायरस होता है, इससे आपकी स्टोरेज काफ़ी फुल होगी। तो यहाँ पे दोस्तों इस प्रकार से क्लिक करके सभी दोस्तों यहाँ से इस प्रकार से डिलीट करना है, ठीक है। पूरा डिलीट कर देना है, इससे आपका फ़ोन का कुछ जाएगा नहीं, ये वायरस होता है, ठीक है। तो यहाँ से आपको बैक आना है। उसके बाद में आपको करना क्या है, आपकी स्टोरेज काफ़ी हद तक देखिएगा खाली हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे दोस्तों आपको जो है इंटरनल स्टोरेज पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे दोस्तों आपको एक फोल्डर वही मिल जाएगा miui का, ठीक है। तो इस पे भी क्लिक करना है, ठीक है। यानी दोस्तों कुल मिला के इस पे दबा के और इसे भी दोस्तों आपको जो है यहाँ पे यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। सिंपली डिलीट का ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे, डिलीट परमानेंटली, इसे दोस्तों यहाँ पे डिलीट कर देना है, ठीक है। और जैसे दोस्तों आप डिलीट कर देंगे, इतना कर देने के बाद में दोस्तों यहाँ से आपको बैक आना है, ठीक है। और जैसे बैक आ जाएंगे, अब दोस्तों जो है आपको करना क्या है, अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है और नीचे को आना है। यहाँ पे दोस्तों आपको मिलेगा ऐप्स, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे मिलेगा मैनेज ऐप्स, यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको लिखना है अपडेटर, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे अपडेटर, ठीक है। यहाँ पे अपडेटर जैसे आप लिख देंगे इस प्रकार से, और यहाँ पे इस प्रकार से अपडेटर लिख देंगे तो यहाँ पे दोस्तों देखेंगे तीन चार ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो पहले पे आपको क्लिक करके यहाँ पे क्लियर डाटा क्लिक करना है, ओके कर देना है इस प्रकार से, ठीक है। और दूसरे पे क्लिक करके यहाँ पर भी दोस्तों इस प्रकार से क्लियर डाटा कर देना है, ठीक है। और जैसे क्लिक करेंगे तीसरे पे क्लिक करके यहाँ पे क्लियर डाटा इस प्रकार से कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे क्लिक करके इसे भी क्लियर डाटा कर देंगे। आप दोस्तों इतना करने के बाद में हंड्रेड परसेंट यही प्रोसेस हमने अपने फ़ोन में किया है। तो यहाँ पे दोस्तों एंड्रॉयड जो है तेरह अपडेट यहाँ पे आ चुका है, यानी फोर्टीन यहाँ पे देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखेंगे M I U I version fourteen हमारा सक्सेसफुली डाउनलोड हो चुका है। तो इसी प्रकार से दोस्तों अगर आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम आ रही है can not download की, तो आप हंड्रेड परसेंट डाउनलोड कर पाएंगे।